दशराश भात्रा के उपलक्ष में राज तिलक महुत्सव आयोजन समिती 26 सक्टूबर को केशवकुंच के अश्ट भुजा मंदिर में राज तिलक महुत्सव का आयोजन करने जा रही है। महुत्सव आयोजन समिती ने शुक्रवार को बुर्जी वाला मंदिर में महुत्सव के पोस्टर का विमोचन किया। इस दौरान राज तिलक महुत्सव आयोजन समिती की अध्यक्ष शमा जैन सक्सेना ने कारिक्रम के जानकारी देते हुए बताया कि 25 सक्टूबर बुद्वार को शाम 4 बजे महंदी रंगोली दल वा बाल स्वरूप सजा कारिक्रम शाम 5 बजे से राज तिलक की करने का अवसर दिया है इसमें हमारे छेत्र के गर्माने लोगों ने जिस तरह पिछली बार भी बहुत ही धूमदान से हमने यात्रा का उद्वार प्रूप किया था उसी की तेहत इस बार विरास्ति लगका बहुत ही भव्य तरीके से जैसे की एक अध्या नगर साय जाती र आप सबको बता दिया मेरा आपके चैनल के माद्यान से सब लोगों से अनुरोद है किस कारकरम को सभी लोग व्यक्ति रूप से अपना कारकरम मानते हुए सबी लोग जोड़ें राजतिलक महुतसव आयोजन समिती की बुर्जी वाला मंदिर में आयोजित इस प्रेसवारता में शामिल दशहरा शोभायात्र समिती के अध्यक्ष महेंद्र खंडेल वाल ने बताया कि 24 अक्टूबर को श्रीराम मंदर से की माती इस वर्फ भी 24 अक्टूबर को तैसेरा शोभायात्रा जट्पुरा मंदे से निकलकर सेंजनोंच एंचर जाएगी जहां बुराई अच्छाई की जीत होगी रहामणवड का अंध्यों और इसी के साथ-साथ जो दूसरा कारकरम हमारा युद्या नगणी राज्टलक का होता है पिछले वर्ष की वादी इस वर्ष भी हमने यह आयुद्जा नगरी राज्ट्रक समय जैन जी के नेतरत में केसा कुंछ परताब नगर में दी है मैं सबी यहां के लोगों को बहुत बढ़ाई और आवार व्यक्त करता हूं पुला हल होई जै रगवीर केहते सब कोई तो रगवीर के जैगोसों से केसा कुंछ परताब नगर जैपुर हाउस में जो राम जी का डोला आने वाला है उसको लेकर लोगों में भहुत रोमांच है सभी प्रभू श्री राम के दर्शन को और उनकी महा आरती उतारने को लाला प्रभू श्री राम का राज तलक महुत सब को लेकर लोगों में खासा उल्लास का माहौल है सी नियूज के लिए अजय बहादूर की रिपोर्ट